अस्सलाम वालेकुम, नमस्कार। मेरा नाम मोइन खान और मैं इस चैनल के अंदर अपनी प्यारी प्यारी माता बहनों का और प्यारे प्यारे भाइयों का बहुत बहुत स्वागत करता हूँ। मैं अपनी प्यारी प्यारी माता बहनों के लिए और प्यारे प्यारे भाइयों के लिए लेकर आया हूँ मन उच्चाटन का टोटका। जी हाँ, मन उच्चाटन कहते हैं दो लोगों के बीच में नफरत पैदा करना, दो लोगों को अलग करने की जो टोटका होता है उसको हम मन उच्चाटन बोलते हैं। जी हाँ, दो लोगों को अलग करना। मान लीजिए किसी से आप प्यार करते हो, मान लीजिए, और वो आपसे प्यार नहीं करता और वो किसी और लड़की के पास पास है, वो उससे प्यार करता है, तो आप इस टोटके से उन दो लड़की, उन दो लड़के और लड़की को अलग करके उसको अपनी ओर आकर्षित कर सकते हो। जैसे एक लड़का है, एक लड़की है, आपस में दोनों प्यार करते हैं, उन दोनों को आप अलग करके, मान लो जो कोई तीसरा लड़का है वो उस लड़की को हासिल करना चाहता है, तो इस उपाय को वो तीसरा इंसान करके उन दोनों लड़का और लड़की को अलग कर सकता है। जी हाँ, यह उपाय बहुत अच्छा काम करता है और इस उपाय से हजारों लाखों लोग कामयाबी हासिल कर चुके हैं। अब मैं आपको बताने जा रहा हूँ इस टोटके को किस किस सामान की आवश्यकता पड़ती है इसको करने में। सबसे पहले आपको एक सुई आपके पास होनी चाहिए और दो कागज़ आपके पास प्लेन होने चाहिए, कुछ आपके पास काली मिर्च होनी चाहिए, बस इस सामान का इसमें इस्तेमाल किया गया है। और एक आपके पास वो भी होना चाहिए, पेन हो या कोई मार्कर हो या काली शाही हो, कोई भी हो, बस। अब आपको इसको करना कैसे, सबसे पहले तो मैं आपको बताना चाहूँगा कि इसका गलत इस्तेमाल ना करें और इसका इस्तेमाल आपको रात को 9 बजे से 12 बजे के बीच में ही करना है। दिन रविवार का दिन इस उपाय के लिए शुभ माना जाता है। ये टोटके जो होते हैं ये रात को करने से इनको ज़्यादा सफलता मिलती है, इस वजह से ही इसकी जो टाइम होता है वो रात का होता है। अब मैं आपको बताता हूँ इसको करते कैसे हैं। मान लीजिए मैं, मान लीजिए ये हम लिख रहे हैं, लड़का है, लड़के का नाम है रवि और लड़की का नाम है रेखा।
रेखा। कोई लड़का रेखा से प्यार करता है, पर रेखा रवि से प्यार करती है, तो जो लड़का है वो इन दोनों को अलग करने के लिए इस मन उच्चाटन का प्रयोग कर सकता है बहुत आसानी से। सिर्फ और सिर्फ ज़्यादा टाइम नहीं, सिर्फ सात घंटे में वो दोनों अलग हो जाएंगे, एक दूसरे से लड़ने लग जाएंगे, एक दूसरे से इन दोनों की लड़ाई हो जाएगी, एक दूसरे से दोनों खिलाफ हो जाएंगे। या कोई इस उपाय को करके बहुत आसानी से दो लोगों को अलग कर सकता है, चाहे किसी को भी करना हो। अब आपको मैं बताता हूँ आगे कर, कर, करते कैसे हैं इसको। इसमें आपको माँ का नाम भी मालूम होना चाहिए इनका। इसमें आपको चार कॉलम बनाने हैं इस तरीके से। सबसे पहले आपको करना क्या है, रेखा में ये आपको देखने हैं रेखा कितने वर्ड रेखा में होते हैं। रेखा चार होते हैं, यहाँ आपको चार लिखना है। अब मान लीजिए रेखा की माँ का नाम, ये लिखने की ज़रूरत नहीं है, मन में मालूम होना चाहिए, पर मैं आपको फिर भी बता रहा हूँ लिख करके कि मान लीजिए रेखा की ना, ममता नाम है, ममता, तो ममता में भी चार आते हैं, तो यहाँ पर चार लिख दिया। अब आपको इसको अपने रवि से, रेखा को रवि से दूर करना है, और जो इस काम को कर रहा है, जो लड़का पास आना चाहता है, जो रेखा को अपनी ओर आकर्षित करना चाहता है, तो सबसे पहले आपको अपना नाम लिखना है। मतलब कि लिखना नहीं है, अपने नाम के अक्षर देखने, कितने अक्षर आपके नाम के अंदर आते हैं। मान लीजिए आपका नाम है शिवम, से ई व म, शिवम, इसमें भी चार आते हैं। शिवम की माँ का नाम है Poonam, P U N A M, Poonam. Poonam के प उ प उ न म, पूनम, प, इसमें पाँच, चार आते हैं, इसमें चार, प उ न म। हिंदी में आपको देखना है, इंग्लिश में नहीं, हिंदी राष्ट्रभाषा होती है तो मेन चीज़ जो नाम है, हालांकि आप कर किसी में भी सकते हैं, दोनों में ही सेम बात है। अब आपको यहाँ पर चार लिखना है, तो ये नक्शा आपका तैयार हो चुका है। अब आपको जो रवि है, रवि जहाँ आपने लिखा था, इस रवि जो आपने लिखा था, इसमें आपको कुछ नहीं करना। इसमें अगर आपको इसकी माँ का नाम अगर आपको पता है, मान लीजिए इसका ना, इसका नाम है सी वानी, इसकी माँ का नाम है शिवानी। बस यहाँ पर आपको प्लस का साइन लगाना है दोनों का ही। बस इतना आपको करना है, ज़्यादा नहीं करना इसमें। ये बात आपको ध्यान रखना है, जिसको अलग करना है उसमें सिर्फ उसका नाम, उसकी माँ का नाम, और जिसको आपको अलग करना है मतलब जो जिसको अलग करना है उसको माँ का नाम और अपना उसका नाम, और जिसको पास लाना है रेखा उसकी माँ का नाम, और ये उपाय जो मैं बता चुका हूँ। अब आपको इसको क्या करना है, इसको फोल्ड करना है। इस तरीके से आपको फोल्ड करना है, पहले इस तरीके से, फिर आपको इस तरीके से फोल्ड करने के बाद जो सुई होती है, सुई के अंदर जिसको अलग करना है उसके अंदर इस सुई को आपको पार कर देनी है इस तरीके से, जैसे कि आप देख रहे हैं। इस तरीके से आपको इस सुई को, आपको ये बात ध्यान रखनी है, इस सुई को आपको चलता हुआ पानी होता है वहाँ आपको इस सुई को बहा देनी है। बस इतना करना है। आपको कुछ बोलने की भी इस विधि में आवश्यकता नहीं है। और जो काली मिर्च है आपको, जो काली मिर्च है, अब आपको काली मिर्च देखनी है। जो आपको काली मिर्च होती है, ये जो काली मिर्च जो गरम मसाले में जो काम आती है, इसमें आपको काली मिर्च का इस्तेमाल करना है। आपको सात काली मिर्च उसमें लेनी है। देख लीजिए आप सात ही हैं, आपको सात ध्यान रखिए, तीन चार पाँच अगर लोगे या आठ लोगे तो उपाय ख़त्म हो जाएगा, बेकार हो जाएगा। सात आपको काली मिर्च लेनी है। लेने के बाद आपको फोल्ड कर देना है, अच्छी तरीके से आपको फोल्ड कर देना है इस तरीके से, जैसे कि आप देख रहे हो। अब जिसमें काली मिर्च है, इसको आपको जब तक वो आपके वश में हो जाएगी तब तक आपको सबसे पहले इसको करने के बाद आपको इसको अपने कहीं पर्स में या अपनी बॉडी से टच करके रखना है, अपने आप से अलग नहीं करना है। ये बात आपको ध्यान रखना है। बस सिर्फ सात घंटे में ही आपको इसका असर मिल जाएगा। जिसको आप दूर करना चाहते हो सात घंटे में उसकी लड़ाई हो जाएगी, एक दूसरे की शक्ल देखना भी नहीं पसंद करेंगे। और जिसको अपनी ओर आकर्षित करना चाहते हो वो आपकी ओर आकर्षित हो जाएगी, सात घंटे में आपकी बात मानेगी, जैसा कहोगे वैसा करेगी। तो दोस्तों ये उपाय आपका पूरा हो गया। और ये बात ध्यान रखना है आपको, जब वो आपसे वश में हो जाए, इसको तुरंत जैसे आपको लगे कि हाँ ये मेरे वश में अब हो गया, तुरंत इसको जला देना है, काली मिर्च के साथ इसको जला देना है बस। और जो इसकी राख होगी उस राख को आपको बहते पानी में बहा देना, इतना आपको करना है। ये उपाय आपका पूरा हो जाएगा। और दोस्तों एक छोटी सी आपसे गुजारिश, जिसने हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया वो सब्सक्राइब करे और जो नोटिफिकेशन की जो बेल आइकॉन होती है उसको दबाए, ताकि जो हमारी नई वीडियो होंगी वो आप तक पहुंच सके। तो दोस्तों इसी के साथ मैं आपसे विदा लेता हूं। और अगर आपको इस विधि के अंदर कुछ भी ना समझ में आई हो या कुछ कुछ अगर आपको कुछ और समझना हो या कुछ परेशानी आई हो करने में तो इस नंबर पे आप बात कर सकते हैं। आपकी पूरी मदद करी जाएगी। आप बस आपसे छोटे से गुजारिश, चैनल को सब्सक्राइब करें और वीडियो को लाइक करें। इसी के साथ हम आपसे विदा लेते हैं दोस्तों। मुलाकात होगी अगली वीडियो में।